इसने मुश्कार दोफ्तों पर आपको फिर से बहुत बहुत स्वागत है विंग टेक्नाइज चैनल पर आज हम करने वाले हैं कुछ समय के यूजर्ज के बाद में पोको F3 GT का एक छोटा सा रिव्यू पहले आपको कुक्ली दिखाते हैं कि आपको बॉक्स में क्या का कंटेंट देखने को मिलता है तो आप देख सकते हैं यह लो कलर का बॉक्स साथ में आपको मिलता सिक्स्टी सेवन का सूपर चार्जर जो कि इस डिवाइस के साथ मिलता है 15 मिनेट में 50% चार्ज करें देवाइस को देवाइस इटसेल्फ जैसा कि आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं एक यल्लो कलर का एल शेप्ड केबल जो की गेमर्स को ध्यान रख कर बनाया गया केबल की क्वालिटी बहुत ही अच्छी है और टाइप सी केबल है जैसा कि आप कवर लगाने के बाद भी डिवाइस को ज्यादा है ज्यादा बलकी नहीं हुआ है बट यस यह कवर बस बेसिक यूज के लिए बहुत अच्छा मतलब आपको लुक नहीं प्रोवाइड करें करें बेटर आप दूसरा कवर चूज करें तो यह है हमारा डिवाइस इसके अगर पार करनो डिजाइन की डिस्प्ली की या बिल्ट की बिलकुल बहुत ही शानदार दिखता है आप देख सेंथे फिजीकल ओवर व्यौ में डिस्प्ली बहुत आच्छे हैं बर्ड बॉत कम है पीछी की बात करें दौंक 12 को शीट इब घ्र के सटप मेल जाता है साइड मे पर आमरा रिंग के और एक फ्लार्श मिल जाता है वोको के ब्रैंडिंग है पीछ और सच में जब आप इस डिवाइस को फोल्ड करेंगे हां तो है कासा हेवी लगने वाला है बट यह जो बिल्ड आन फिनिशिंग इस डिवाइस की बहुत ही शानदार है प्रीमियम कॉलर्टी की आपको देखने को मिलती है चाहें आप इवन स्पीकर कट आउट देखिए बिल्कुल गेमर्स को ध्यान रख करके बनाया गया है तो भी आपके लिए अच्छा डिजाइन बिल्ड हो सकता है आपको मेगनेटिक ट्रिगर स्पीस में देखने को मिल जाते हैं जो कि बहुत पावर बटन जिसके इंदर की फिंगर्प्रिंट सेंसर इंटीग्रेड़ एक और आपको मेगनेटिक ट्रिगर नीचे आपको देखने मिलते हैं श्पीकर टाइप सी पोर्ट आइक माइकरोफोन और सिम ट्रे लेट साइड पर दिखने मिलते हैं वाल्यूम रॉकर जो कि बह इसकोल एज नहीं है साइड में बीजल सबसे कम है आपको इस प्राइस सेंज में मुझे लगता है सबसे कम बीजल इसी के हैं बहुत फ्लूइट का अमलेट डिस्पले है जो कि बहुत ही शांदार दिखाता है इसको आप एक पर वीडियो प्ली बीग देखे कितना शांदार है परफॉवांस के बात करें तो मेडिया टेक डिमेंजरी त्वाल अंडड प्रोसेसर जिया गया जो कि अल्मोस फ्लेक्षिप लेवल का प्रोसेसर अगर आप कमपेर करें स्नाप्रेगन से और मीडिया शेन जाते हैं एकसेप्ट प्रोग्जिमिटी सेंसर उसमें आपको प्र फटाफट फट खुल चैमरी की बात करें, 64 plus 2 plus 8 मिल जाता है, 64 का main, 8 ultra wide, 2 megapixel का macro camera, 2 megapixel का macro camera, फ्रेंट में 16 megapixel shooter मिल जाता है, fingerprint देखें कितना quick है, बस tap करता ही open हो जाता है, बात कर लेते हैं, बैटरी और चार्जिंग, बैटरी 5065 mAh की और चार्जर आप देख सेते हैं, चार्जिंग ब्रिक देगया है, और इंज टिंट है, इसके अंदर की USB के पार्ट में, 67 Watt का फास्ट चार्जर रहा है, जो के अपके डिवाइस को 15 मिनिट के अंदर 50% अप चार 1.4 पर अपडेटेड है, और आपको कंट्रोल सेंटर भी आपको डिफरेंट देखने को मिल जाता है, अगर आप आप फोर में आपको दिखाऊं तो आप देख सकते है, 128 GB और 8 GB वाला मेरा वेरियंट है, POCO F3 GT, और लेटेस्ट अपडेट पे चल रहा है, लेटेस्स सेक्यो आपको ये कस्टमाज़ेशन रियल में और उपो में देखने को नहीं मिलती है, बट ये स्पोक आपको प्रवाइट करता है, डिस्पली के भी आप 60Hz या 120Hz कंप्लीटी चेंज कर सकते हैं, हालां कि ये अडप्टिव वाला नहीं है, जो कि मुझे डाउन पॉइंट लगा, और अगर ब्राइटनेस के बाद के बाद के तो डिवाइट इनफ विजबिलिटी देता है, आउटसाइड भी और इंसाइड भी ब्राइटनेस आप देख सकते हैं, तेज करने पे अच्छी कासी ब्राइटनेस इंडोर में भी जनरेट हो जाती है, और HDR प्लेग करते हो तो और भी बढ़िया हो जाता है, नेटफ्लिक्स पे HDR सपोर्टेड है, अगर आप बीजल्स देखे तो बहुत ही थिन बीजल्स है, मुझे बहुत जादा अच्छा लगा, ओबरॉल ये डिवाइस बहुत ही शानदार पैकेज है, एकदम घजब के स्पेसिफिकेशन आपको दे इसका लॉंग टिम यूज करने के बाद फुल रिवी भी हम जरूर लेकर के आएंगे, तो अब अब दिस वीडियो, थांक वी वचिंग दिस वन, आल स्वी नेक्स वन,